सुप्रभात बच्चों, चतुर्थः पाठः जिसका नाम है सदैव पुरतो निधेहि चरणम। हमेशा कदम बढ़ाते चलो, रुको मत। इसी कड़ी में हम भी रुक नहीं रहे हैं और हम आज करेंगे इस पाठ के प्रश्नोत्तर। सभी प्रश्नोत्तर इसी वीडियो में आपको मिल जाएंगे। पहला प्रश्न है, पाठे दत्तम गीतम सस्वरम गायत। पाठ में दिए हुए गीत को सस्वर गाओ, जो हमने गाया भी है, ठीक है। आप मेरी दूसरी वीडियो में देख सकते हैं उसको, और सुनो और गाओ। आप पूरी वीडियो देखना और वीडियो देखने के बाद आप इस पूरी जो कविता है इसके प्रश्नोत्तर जान लेंगे, ठीक है। वीडियो देखनी पड़ेगी अंत तक। लाइक सब्सक्राइब करना और नीचे कमेंट भी करना। तो प्रश्न नंबर दो है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि एक पदेन लिखत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों का उत्तर वन वर्ड में दीजिए। एक पदेना, एक पद से उत्तर लिखना है आपने। स्वकीयं साधनं किं भवति, अपना साधन क्या होता है? तो यहाँ मैंने इसका उत्तर लिखा है बलम। क्या उत्तर है? बलम। इसका उत्तर है बलम, यानी कि अपना साधन जो है वो क्या हो रहता है? बल। बल ही जो है हमारा मुख्य साधन है, सोर्स है बलम। दूसरा है पथि के विषमाः प्रखरा, रास्ते में कौन सी चीज़ें हैं जो विषम हैं और बहुत तेज हैं? तो पाषाणाः, पत्थर बहुत तेज हैं। सततम किम करणीयम, हमेशा हमें क्या करना चाहिए? हमेशा हमें ध्येय स्मरण करना चाहिए। अपने अपने मन में हमेशा ये स्मरण करते रहना चाहिए, हमें ये काम करना ही है, करना ही है। इसको कहते हैं ध्येय स्मरणम। फिर एतस्य गीतस्य रचयिता कः, इस गीत के रचयिता कौन है? तो श्रीधर भास्कर वर्णेकरः। सः कीदृशः कवि मन्यते? सः राष्ट्रवादी कवि मन्यते। तो ये थे प्रश्न संख्या दो के उत्तर। प्रश्न संख्या तीन, मंजूषा से क्रियापदों को चुनकर रिक्त स्थान पूरे करो। मंजूषा आ गई हमारे पास ये वाली, इसमें से हमने रिक्त स्थानों को पूरा करना है, ठीक है। जैसे एक करके दिखाया है, यथा त्वं पुरतः चरणम निदेहि, तुम हमेशा आगे चरण रखो। त्वं विद्यालयम, त्वं विद्यालयम, तुम विद्यालय चल चलो। राष्ट्रे अनुरक्तिम, राष्ट्र में अनुरक्ति जो है वो विदेही रखो। मह्यम जल, मुझको जल देही दो, मुझे जल दो, मुझे पानी दो। मूढ़, मूढ़ हे मूर्ख। धनागम तृष्णाम, निदेही, निदेही नहीं, जहीही, क्या आएगा? जहीही। ये हम कहाँ से जाएं अब, यहाँ से जाते हैं, ठीक है। ये आ गया हमारे पास जहीही। मूर्ख, हे मूर्ख, धनागम तृष्णा जो है वो छोड़ दो, पैसे की जो तृष्णा है वो छोड़ दो। गोविंदम, और क्या करो, भज गोविंदम, और गोविंद को भजो। गोविंद बोलते हैं भगवान श्री कृष्ण जी का नाम है, उन्हें भजो। सततम ध्येय स्मरणम, सततम ध्येय स्मरणम कुरु, ये वाला बचा ना हमारे पास, कुरु। सततम ध्येय स्मरणम कुरु, हमेशा ध्येय में स्मरण करो। तो ये था हमारा प्रश्न संख्या तीन। प्रश्न संख्या चार, इसमें लिखा है उचित कथनानाम समक्षम आम। जो उचित है, जो करेक्ट है, उसके सामने आपने आम लिखना है। अनुचित कथनानाम समक्षम ना इति लिखत, और जो अनुचित है उसके समक्ष ना ये लिखो, ठीक है। जैसे पुरतः चरणम निदेही, आगे चरण रखो, तो उन्होंने खुद ही बताया कि ये सही है, इसलिए उन्होंने लिख दिया आम, ठीक है। इस तरह से आपने आम अथवा ना लिखना है, ये टिक और क्रॉस नहीं, आम लिखना है या तो ना लिखना है, ठीक है। निज निकेतनम गिरिशिखरे अस्ति, अपना जो घर है वो गिरि शिखर पर है, क्या ये सही है कविता के अकॉर्डिंग? तो आम, ठीक है, इसमें भी क्या आएगा, आम। तो स्वकीयम बलम बाधकम भवति, अपना जो बल है वो बाधा पहुंचाता है, ये गलत है। स्वकीयम साधनम तो बलम भवति, बाधकम ना भवति, बाधक नहीं होता है, तो ये होगा ना। पथि हिंस्रा पशवः ना सन्ति, रास्ते में हिंस्र हिंसक पशु नहीं है, तो ये भी गलत है, हैं हिंसक पशु हैं, तो ये भी हमारे पास क्या होगा, ना। गमनम सुकरम अस्ति, जाना जो है बहुत आसान है, ऐसा है क्या? नहीं, जाना दुष्कर है। सुदुष्करम खलु यद्यपि गमनम, है ना, ना। सदैव अग्रे एव चलनीयम, सब सदैव हमेशा हमें आगे की ओर बढ़ना चाहिए, तो ये है हमारा उत्तर आम। तो ये आम खाने वाला नहीं है, इस आम को संस्कृत में बोलते हैं हाँ। फोर्थ प्रश्न का ही दूसरा पार्ट है आ, तो इसमें लिखा है वाक्य रचनाया अर्थभेदम स्पष्टीकुरुता, वाक्य रचना से अर्थभेद को स्पष्ट करो, ठीक है। तो यहाँ वाक्य रचने हैं इसके ऊपर, तो आपकी जो बुक में लिखा हुआ वो यही लिखे हुए हैं संस्कृत वाले, हिंदी में आपको मैंने सुविधा के लिए इसकी हिंदी बताई है। तो इनके ऊपर क्या करना है, वाक्य बनाना है आपने। जब वाक्य बनाओगे तभी दोनों एक जैसे शब्द दिखने वाले हैं, लेकिन इनके अलग अलग अर्थ हैं, तभी आप जान पाओगे। तो इनके ऊपर वाक्य बनाना है, ठीक है। जैसे परिता का हिंदी में अर्थ होता है चारों ओर, पुरता का अर्थ होता है आगे, नगहा पहाड़ को कहते हैं, नागा सर्प को कहते हैं, आरोहणम, आरोहणम होता है चढ़ना, अवरोहणम होता है उतरना, ठीक है। हम पेड़ के ऊपर आरोहण करते हैं, चढ़ते हैं, और पेड़ से अवरोहण करते हैं, पेड़ से नीचे उतरते हैं। विषमा होते हैं विन्न, डिफरेंट, और समा होते हैं बराबर, एक जैसे।
ये हैं वाक्य। वाक्य नंबर एक, परितः चारों ओर, ग्रामं परितः जनाः वसन्ति, गांव के चारों ओर लोग रहते हैं। पुरतः आगे, सीतायाः पुरतः रामः चलति, सीता के आगे राम चल रहे हैं। नगः पर्वत, हिमालयः संसारे प्रसिद्धः नगः अस्ति, हिमालय संसार में प्रसिद्ध पर्वत है। नागः सर्प, शेषनागः सर्वोच्चः भवति, शेषनाग सबसे बड़े होते हैं। आरोहणम चढ़ाई, पर्वतस्य आरोहणम सुखदं भवति, पर्वत का आरोहण सुखद होता है। अवरोहणम उतराई, पर्वतस्य अवरोहणम रोमांचकं भवति, पर्वत का अवरोहण रोमांचक होता है। विषमः आसमान, पर्वतस्य मार्गाः विषमाः एव भवन्ति, पर्वत के मार्ग जो हैं वो विषम ही होते हैं। समाः समान, राजपुत्रः नृपेन समाः सन्ति, राजपुत्र राजा के समान हैं। तो ये थे इसके उत्तर। आप फटाफट पॉज करके वीडियो को अपनी नोटबुक पे लिख लें और उसके बाद इनको याद कर लें। ये परीक्षा में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये आता ही आता है। प्रश्न संख्या पाँच, ठीक है, मंजूषा से अव्यय पदों को चुनकर रिक्त स्थान पूरे करो। मंजूषा से अव्यय पदों को चुनकर रिक्त स्थान आपने पूरे करने। विद्यालयस्य डैश एकम उद्यानम अस्ति, विद्यालय के एक बगीचा है। विद्यालय के कहाँ? विद्यालय के पुरतः आगे एक बगीचा है। सत्यम डैश जयते, सत्यम एव जयते, ठीक है। फिर किम भवान स्नानम कृतवान, क्या आपने स्नान किया? खलु, इसके आगे क्या आएगा? ये खलु, कृतवान खलु। सा यथा चिंतयति डैश आचरति, यथा यहाँ भी रहता है, उसके साथ आगे उसके बाद में क्या लगता है? तथा। तो तथा लिखा हुआ ना ऊपर, वो देख लो कहाँ लिखा है तथा। तो यथा तथा। फिर आगे आगे है ग्रामम डैश वृक्षा सन्ति, ग्रामम परितः, गांव के चारों ओर वृक्ष हैं। च विद्याम जीवनम वृथा, विद्या के बिना जीवन वृथा है, व्यर्थ है। छ सदा भगवंतम भज, हमेशा भगवान को भजते रहो, याद करते रहो। प्रश्न नंबर छः, विलोम पदानि योजयत। विलोम शब्द जोड़ने। पुरतः, पुरतः होता है आगे और पृष्ठतः होता है पीछे। स्वकीयम, स्वकीयम होता है अपना और परकीयम होता है दूसरे का। भीति ही, भीति होता है डर और डर के आगे जीत है साहसा, साहस होता है साहस। अनुरक्ति, अनुरक्ति मतलब किसी के प्रति प्रेम और विरक्ति मतलब किसी से प्रेम नहीं। गमनम, गमनम होता है जाना और आगमनम होता है आना। अब बच्चों यहाँ है प्रश्न नंबर छः, उसका आवाग। इसमें लिखा है लटलकार पदेभ्यः, लटलकार पदों से लोटलकार विधिर्लिंग लकार पदानाम निर्माणम कुरुत। लटलकार से लोटलकार और लोटलकार से विधिर्लिंग लकार जो है वो आपने निर्माण करना है, ठीक है। इसको देख करके जैसे उन्होंने पठती लिखा लटलकार का, तो लोटलकार में उसका बन गया पठतु और विधिर्लिंग लकार में क्या बन गया पठेत। कैसे? पठती जो है लटलकार प्रथम पुरुष का एक वचन है, तो वैसे ही लोटलकार प्रथम पुरुष का एक वचन है पठतु, और विधिर्लिंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन है पठेत। वैसे ही खेलसी, खेलसी लटलकार मध्यम पुरुष एक वचन है, तो लोट लकार में क्या होगा खेलसी का, तो वो मैं यहाँ बताऊंगा आपको। वैसे ही खादंती, खाद धातु लटलकार प्रथम पुरुष बहुवचन, तो लोट लकार में क्या होगा इसका। वैसे ही पिवामी, देखो बच्चों जितने भी धातु होते हैं इनके दस लकार होते ही होते हैं, लट लकार, लोट लकार, विधिर्लिंग, आशीर्लिंग, ठीक है, फिर उसके बाद लंग लकार, ऐसे दस लकार होते हैं, सब होते हैं। हर एक धातु के अलग अलग रूप बनते हैं, तो धातु रूप के लिए आपको अलग वीडियो देखनी पड़ेगी, वहाँ जाके समझना पड़ेगा। तो यहाँ मैं इनके उत्तर आपको लिख के बता रहा हूँ,
तो आपको उत्तर बता रहा हूँ यहाँ पर। लोट लकार में आप लिखेंगे खेल खेलेहे, खादंतु खादेयुः, फिर पिवानी पिवेयम, फिर हसताम हसेताम, नयाम नयेम। तो जितनी भी ब्लैंक्स दे रखी हैं उनमें आप इसको भर दो, ठीक है। उनमें जब भरेंगे तो ये उत्तर रहेंगे आपके, और इन उत्तर को याद कर लो और परीक्षा में तैयार रहो।
ये सामने आप देख रहे हैं प्रश्न तथा उसके उत्तर। इसी प्रश्न का आ भाग जो है वो यहाँ पर है, ये भी ग्रामर ही है। इसको आप देखो, यहाँ लिखा उन्होंने गिरी शिखर, तो सप्तमी एक वचन में आपने लिखना है, तो उन्होंने लिखा गिरी शिखरे। क्या बन गया इसका? गिरी शिखरे। तो ये निर्देश दिया था, निर्देश के अनुसार उन्होंने परिवर्तित परिवर्तन किया, तो आपने भी वैसे ही इनमें परिवर्तन करना है। पथिन, इसकी सप्तमी एक वचन क्या है? राष्ट्र, इसकी चतुर्थी एक वचन क्या है? पाषाण, इसकी सप्तमी एक वचन क्या है? यान की द्वितीय बहुवचन क्या है? शक्ति की प्रथमा एक वचन क्या है? पशु की सप्तमी बहुवचन क्या है? ये आपने उत्तर में लिखना है। उत्तर आपके सामने है। पथिन सप्तमी एक वचन में होता है पथि, राष्ट्र चतुर्थी एक वचन में होता है राष्ट्राय, पाषाण सप्तमी एक वचन में होता है पाषाणे, यान द्वितीय बहुवचन में होता है यानानी, शक्ति प्रथमा एक वचन में होगा शक्ति ही, और पशु सप्तमी बहुवचन में होगा पशुषु। तो ये उत्तर हैं इसके, आप इन उत्तरों को अपनी कॉपी में लिख लें और याद कर लें। छात्रों, मैं पहले से कहता आ रहा हूं कि ये पोर्शन योग्यता विस्तार वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें भाव विस्तार लिखा है, ठीक है। श्रीधर भास्कर वर्णेकर उन्नीस सौ अठारह दो हज़ार पाँच, ठीक है, ये उनकी आयु रही है। नागपुर विश्वविद्यालय में संस्कृत विभाग के अध्यक्ष थे। उन्होंने संस्कृत भाषा में काव्य, नाटक, गीत इत्यादि विधाओं की अनेक रचनाएं की। तीनों खंडों में संस्कृत वांग्मय कोश का भी उन्होंने संपादन किया। इनकी रचनाओं में शिवराज्योदयम, महाकाव्यम, विवेकानंद विजयम नाटक सुप्रसिद्ध हैं। प्रस्तुत गीत में पंचटिका छंद का प्रयोग है। इस छंद के प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। हिंदी में इसे चौपाई कहा जाता है, ठीक है, है ना, कितनी सुंदर बात यहाँ पर लिखी है, इसको समझ लो। तो अंत में है भाषा विस्तारः। तो यहाँ लिखा है देखो, ना गच्छति इति नगः। नगः को, पहाड़ को नगः क्यों कहते हैं? इसका अर्थ है ना गच्छति, जो नहीं जाता है उसे कहते हैं नग, अपनी जगह से नहीं हिलता। पतन गच्छति पन्नगः, ठीक है, जो पताल में चला जाता है उसे पन्नग कहते हैं, ठीक है, ये भी पहाड़ का ही नाम है। दूसरा उर्सा गच्छति उर्गः, जो ऊपर जाता है उसे उर्ग कहते हैं, ठीक है, पश, पक्षी। वसुधारयति इति वसुधा, जो वसु को धारण करती है उसे वसुधा कहते हैं। वसु होती है मिट्टी। खे आकाशे गच्छति इति खगाः, खगाः इसलिए कहते हैं क्योंकि वो आकाश में जाता है। सरती इति सर्पः, जो सरकता है, सरकता है उसे क्या कहते हैं? सर्प। तो ये भाषा विस्तार था जिसे आपने पढ़ लिया। इसके साथ में हमारा ये वाला लेसन खत्म हो गया। अब हमने इस लेसन के सारे प्रश्नोत्तर जो हैं वो करने हैं, और प्रश्नोत्तर करने के बाद इनको याद करना है, कॉपी पे लिख के मुझे सेंड करना है। नीचे रिप्लाई वाले ऑप्शन में यस सर लिख के मुझे आ, कहना सर हमने पढ़ लिया। वीडियो कैसी लगी आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत।